सबसे पहले आपको अब तक का अपडेट देते हैं उतरप्रदेश की 10 सीटो पर अब तक 46.78% मतदान हुआ है तो वोटिंग का अब तक का अकड़ा सामने आया है उतरप्रदेश की 10 लोग सभा सीटो पर आज बोटिंग हो रही है और अब तक 46% से जादा मतदान हो चुका है 46.78% मतदान कुल यूपी में हुआ है और अगर सीटो वाइस बात की जाए तो आवला में 43.61% बरेली में 45.96% एटा में 48.10% वोटिंग होई है तो आगरा में 43.65% मतदान हुआ है पतैपूर सीक्री में 46.18% वोटिंग होई है बात फिरोजा बात की की जाए तो 48.06% वोटिंग यहाँ पर की गई है संभल में 52.24% वोटिंग होई है हातरस की बात की जाए तो 44.06% मतदान यहाँ पर हुआ है इसके अलावा मेंनपूरी में 45.50% मतदान हुआ है बादायू में 3 बजे तक 45.44% मतदान अब तक हुआ है तो एक एक करके उत्तरप्रदेश की 10 लोग सभा सीटे जिन पर अब तक कितनी वोटिंग हुई उसका ताजा अकड़ा हम आपको दिखा रही है आपकी स्क्रीन पर आग्रा में 43.65% मतदान फतेफ़ पूर्सी क्री 46.18% वोटिंग हुई है अभी तक इसके अलावा फिरोजाबाद की बात करें तो 48.06% मतदान मैनपूरी में 45.50% मतदान हुआ है एटा में 48.10% वोट डाले जा चुके है आवला सीट पर यूपी सरकार के मंतरी धर्म पाल सिंग ने अपने परिवार के साथ अपने गाउं में वोट डाला है क्याबिनेट मंतरी धर्म पाल सिंग ने अपने गाउं गुलाडिया में पोलिंग बूत पहुँचकर मतदान किया आपको बता दें आवला सीट पर धर्मेंदर कश्यप को बीज़ेपी प्रत्याशी बनाया गया है तो बरेली डीम अर्विन कुमार और एससपी ने तहसील पहुचकर अपना अपना वोट डाला है बरेली के डीम रविंदर कुमार और अपने परिवार के साथ वोट तहसील पहुचे और परिवार के साथ वोटिंग की वहीं SSP सुशील चंद्रभान ने भी तहसील पहुँचकर अपने परिवार के साथ वोट डाला तो ना सिर्फ राजनेता बलकि प्रशासने का धिकारी भी अपने परिवारों के साथ पहुँचकर वोटिंग कर रहे हैं वोट डाला बरेली में उसकी तस्वीर हम आपको देखा रहे हैं वोलिंग बूत पर पहुँचके अपने परिवार समेत वोट डाला डियम और एसस्पी ने दरसल वोटिंग परसेंटेज बढ़ाई जाए इसके लिए अलग-अलग तरह की तस्वीरें और एक पॉजिटिव मह बनाया जा रहा है ताकि लोग अपने घरों से निकले और मतदान करें उदर कासगंच जिले के विधान सभा कासगंच के गाउं रामपूर में गाउंवालों ने मतदान का बहिशकार कर दिया गाउं में विकास कारें ना होने से गाउंवाले बेहद नाराज हैं उन्होंने प्रशासन समझाने की कोशिश करता रहा लेकिन लोग बिल्कुल नहीं माने और वो अपने जित पर अड़े रहे कि वो मतदान नहीं करेंगे उनका आरोप है कि एक सड़क वहाँ पर नहीं बनाई गई है और यहां विकास कारें नहीं किया गया है जनता ने इसलिए मतदान का बहिशकार करने का फैसला किया है सबसे होट सीट मानी जा रही है मैंपूरी सबसे हाइप प्रोफाइल सीट दिमपलियादा खुद यहां से चुनावी मैदान में है और अभी तक के पॉलिंग परसेंट की बात करें रिशब मनी तो यहां से क्या डेटा सामने आया है क्या वोटर्स में उत्साह दिख रहा है अभी तक जो तीन वज़े तक का वोटिंग परसेंटेज मैंपूरी का है वो करीब 46 फीजदी है और जैसा आप सही कह रहे हैं थी आस्था जो यह सबसे हाइप प्रोफाइल सीट है मैंपूरी और मैं इस वक्त मैंपूरी के सबसे हाइप प्रोफाइल बूथ पर हूँ सैफ प्रिकली यह जिला इटावा पड़ता है लेकिन लोगसभा सीट मैंपूरी है तो एक जस्वंत नगर विधान सभा जो मैंपूरी लोगसभा में आती है वो इटावा जिले में आती है लिहाज़ा यहाँ पर इटावा की पुलिस तैनात है और अभी भी शिवपाल यादो का इंतिजार है एक हाई प्रोफाइल वोटर है जो शिवपाल यादो यहां के विधायक भी है जिसकों नगर विधान सभा से बताया जा रहा है कुछ ही दिर में शिवपाल यादो यहाँ पर अपना वोटकास्ट करने आ सकते हैं लिहाज़ा यहाँ पर पुलिस प्रशासर मु है यह भी उनकी और से कहा गया यह भी कहा गया कि हम चुनाव आयोग में इसकी शिकायत भी करेंगे लेकिन जैसा मैं सुबहेच से देख पा रहा हूं साथ साथ बजे के बाद से ही यहाँ पर लगातार जो पूलिंग है वो बनी हुई है खासता और से साहफ़ा ही जो पूरा बूथ में बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर समाजवादी पार्टी का वो दबदबा देखने को मिल रहा है सैफ़ाई की पहचान इसी यादव कुनबे से है और वो यहाँ पर नजर भी आ रही है उपचुनाव में डिमपल यादव यहाँ पर जीद गई थी लेकिन इस बार रेपोर्ट है उमेश यहाँ पर कितना फीसद मद्दान हुआ है और शफिकूर रह्मान बर्क के बाद यहाँ से उनके बेटे ही हैं जो की मैदान में हैं तो किस तरह की मुद्दों पर यहाँ चुनाव लड़ा गया है जैदिके संभल के मद्दाताओं में जोश दिख रहा है तीन बजे तक का जो आकला है वो तकरिबन बावन दशमलों दो चार फीजदी का मद्दान यहाँ पर हो चुका है और ऐसा माना जा रहा है कि पोलिंग परसेंटेज नेर बाउट मोर देन 65 परसेंट के आस्पास का सं अधर का महापर्व मनाया जा रहा है लोग अपने घरों से निकल रहे हैं और अगर पहले फेज और दूसरे फेज के तुल्नात्मक अध्यन किया जाए तो इस फेज में पोलिंग परसेंटेज में इजाफ़ा हुआ है ऐसा लगता है अगर पहले फोस की बात की जाए या सेक हो रहा है पोलिंग परसेंटेज कुछ बढ़ा है ऐसा लगता है क्योंकि संभल में 52.24 परसेंट के आसपास की पोलिंग हुई है और उत्तरपदेश की जितनी भी दस लोग सबासीटों पर आज है एलेक्शन हो रहा है उनमें से सबसे ज़्यादा पोलिंग अब तक संभल मे ही हुई है लोग घरों से निकल रहे हैं और अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं संभल में जो मुद्दे एहम मुद्दे सामने आए हैं जिनके आधार पर मद्दाता अपने मताधिकार का प्रयोग कर रहे हैं उनमें सबसे बड़ा मुद्दा कानून व्यवस्था को ल आप देखेए घूंघट में तब फिमकर से बड़ी जिम्ञदारी है सबसे बड़ी पाकत का एसास कर आना किया सोच करके किन मुद्डो के अधार पर आपने अपने सबसे अधिकार का प्रयोग किया क्या जहन में था चौने के आप दिल घुक दिमाग में चलता है घब लिए अच्छी होनी चाहिए आप भी घूंगट में आई हैं गाउं की महिलाए हैं ग्रामीर महिलाए है लेकिन अपना फर्ज अबा कर रही है अपनी ताकत को अब बता यह मैडम आप यहां पर मताधिकार का प्रयोग करने के लिए आपके हाथ में वीगों भी देख रहा हूं देखिए मैडम यह इनके हाथ में वीगों लगा हुआ यानि यह बीमार रही होंगी लेकिन यह मद्दान करने के लिए यहां पर आई है और शाद यही कराने की संभल का प्रशंट रहे वह कहीं जादा है आप बीमार थी लेकिन आप वोट करने के लिए अपनी सब्सक्राइ सब्सक्राइब करने के लिए और तस्वीर अपने आप में बताती है कि कैसे लोगतंदर के महापर्फ को लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं ऐसे ही लगातार आ रहे हैं और समुछे संभल में का होवेश ऐसा ही नजारा दिखने को मिल रहा है और देखें कुछ और मद्दाता भी रहे हैं अंसे भी मप करने की कोशिश करेंगे कि उनका क्या कहना है किन मुद्दों के अधार पर वोट कास्ट करने के लिए दोगातालने के लिए तबी को मतदान करना चाहिए बिल्कुल उवेश और ये परिवेश भी जो है ये कुदाहरण है कि ग्रामिन परिवेश से भी महिलाएं जब घरों से बाहर निकल कर अपने मतादिकार का अस्तमाल कर रही है तो शेहरों में बैटे होई लोग क्या कर रहे हैं जिन्होंने अभी सब्सक्राइब सक बोट नहीं डाला सीखना चाहिए इन तस्वीरों से घरों से बाहर आएं मतदान का प्रतिशत बढ़ाएं अपने मतादिकार का अस्तमाल करें फटेःपुद सीक्री चलते हैं कामिर कोरेश हमारे सात्या कामिर क्या रिपोर्ट फटेवेश से कितना मतदा लेकिन इस बार जो आंकड़े बड़े हैं और अभी तक तीन बजे तक का जो आंकड़ा वो छालिफ पिटीशल तक हुआ है कह सकते हैं कि लोग जागरों हुआ है और अपने मतादीकार का इस्तिवाल करने के लिए चाइज धूप कितनी भी कड़क हो कितनी भी तेज हो लेकिन मतदान के अंदर में पहुँश रहे हैं और अपने मत का उपयोग करेंगे और यहाँ बड़ करेंगे तो कह सकते हैं कि जिस तरीके से जो आंकड़े हर बार 35 से 45 परसंटेश तक तीन बजे तक होते थे वो अब 46 पिटीशल तक हुए हैं और कहीं न कहीं कह सकते हैं क्योंकि अभी दो से तीन गंटे वोटिक और चलेगी तो यह आंकड़े और बढ़ेंगे लगबस 55 से 60 पिटीशल तक के आंकड़ों का अनुमान फत्र को सीखिए लोग सभा में लगाया जा रहा है अलकि जो अभी भी देखें कुस लोग हैं जो अभी भी वोट डालने आ रहे हैं उ और मैला इसे भी देखें के और मैला सुर्क्षा कैसी है अधार बॉस कराम है और चाहिए लोग में लेक्षा पर अधेल रहे हैं और जो बेरोज गारें सब्सक्राइब बहुत खाई लेज़ पी खत्म होनी जी है यूज के काम हुए था पिए एदिकेशन के भी बहुत ग्य कुछ लोग अपनी परेशानी भी बता रहे हैं अपनी उमीदे भी जाहिर कर रहे हैं लेकिन आज फैसले का दिन है आज वोटिंग का दिन है हातरस का रुक करेंगे सुमित कुमार हमारे साथ हैं सुमित वहां किस मुद्दे पर लोग वोट कर रहे हैं और अभी तक कितने फ तक यहां पर मद्दान हुआ है हाला कि गर्मी बहुत है गर्मी की बज़े से थोड़ा बोटर अभी कम निकलता है कि करके लोग घरसी जैसे फिरी हो रहे हैं वैसे मद्दान करने के लिए आ रहे हाला कि 24.6% मद्दान हो चुका है हाथतस के अगर मुद्दे की बात करेंगे त हाथतस सहर में जो मुद्दा है लोगों का सड़क को लेके और स्टड़ी को लेके सिक्षा को लेके मुद्दा है अगर हाथतस के लोगों की बोटिंग की बात करेंगे तो हाथतस के लोग कानूल विवस्था को लेके मद्दान कर रहे हैं और जादा से जादा हाथतस में मद प्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्र पातदान जो है वो अभी चल रहा है लोगों में उत्साह नजर आ रहा है चपे चपे पर हमारे सहयोगी मौजूद है जो वहां की ग्राउंड रिपोर्ट आप तक पहुंचा रहे हैं